तीसरा दोहा है, bihari ने नायक और नायक नायिका की याद में डूबे हुए नायक नायिका का वर्णन किया है। विरहग्रस्त विरहग्रस्त नायक या नायिका अपनी सखी अपनी सखी या सखा से अपनी मनोदशा का वर्णन करती हैं, उन्हें बताती हैं कि जब जब मुझे अपने प्रिय की याद आती है तो मैं अपना सुध बुध भूल जाती हूँ। यानी उनका स्मरण स्मरण मतलब याद करते ही मैं अपनी सारी चेतना, सारी सुध बुध गवा बैठती हूँ। ये मेरी आँखें उसकी, मेरी आँखें उसकी आँखों में उलझी रहती है, अर्थात मेरा ध्यान उसकी आँखों में ही लगा रहता है। फलस्वरूप मुझे नींद भी नहीं आती, अर्थात नायिका के पक्ष में, अर्थात यह अर्थ नायिका के पक्ष में है। इसी तरह इसकी विपरीत नायक के पक्ष में भी यही अर्थ किया जा सकता है, किया जा सकता है। नेक्स्ट है दोहा चार। इसमें क्या बोला है, कवि ने अचानक धन प्राप्त होने वाले व्यक्ति के नशे के बारे में वर्णन किया है। कवि कहता है, यह सदा नशा मादक पदार्थों के सेवन से होने वाले नशे से सौ अधिक, सौ गुना अधिक खतरनाक होता है। सोने में धतूरे से, सोने में धतूरे से सौ गुना अधिक नशा होता है, क्योंकि धतूरे के तो खाने से आदमी मदहोश होता है, जबकि सोने के मिलने पर उसकी स्थिति इससे भी बुरी हो जाती है। अर्थात धन की मादकता इसलिए अधिक है क्योंकि उसका प्राप्त होना ही सिर चढ़कर बोलने लगता है, जबकि मादक द्रव्य तो केवल सेवन करने पर ही है। अतः धन का नशा अन्य सभी नशों से अधिक खतरनाक होता है। मादक पदार्थों का नशा उन्हें सेवन करने के कुछ समय बाद उतर जाता है, किंतु सोने, सोने मतलब धन का नशा बना ही रहता है और जीवन के अन्य गतिविधि पर उसका चढ़ा हुआ रंग तरह तरह दिखाई देता है, दिखाई देता है। नेक्स्ट है दोहा फाइव, जो लास्ट दोहा है इस चैप्टर का। इसमें क्या बताया कि कोई गोपी अपनी सखी से कहती है कि उस यमुना के तट पर पहुंच के मेरा मन आज भी वही वह वैसा ही हो जाता है जैसे घने कुंजों में छाया अत्यंत सुखदायी लगने लगती है तथा सुगंधित वायु बहुत शीतलता प्रदान करने लगती है। आप जानते हैं कि कृष्ण गोकुल के सभी गोपियों को बहुत प्रसन्न रखते थे। बाद में जब वे गोकुल छोड़कर मथुरा चले गए तब सभी गोपियां उनकी याद में बहुत दुखी रहती थी, परंतु परंतु जब भी श्री कृष्ण को उनकी।